हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली मॉर्निंग में हम लोग मॉर्निंग अपडेट लेकर आते हैं। जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट न्यूज़पेपर में निकल कर आती हैं वो सारी अपडेट हम लोग इस सेशन में डिस्कस करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन जो साथी हमारे नए हैं चैनल पर या पहली बार आए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए ताकि आपको भी बिल्कुल लेटेस्ट और बिल्कुल सही तरीके से अपडेट मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि चक्षु प्रकाशन की जो लेखपाल की भर्ती आने वाली है उसके लिए बहुत ही बेहतरीन बुक ये है। आप देख सकते हो स्क्रीन पर ये बुक जो है आपको दिख रही होगी, बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है इस बुक को तैयार की गई है। अभी समय है, आप लोग परचेज कर लीजिए और उस बुक को आप ले सकते हो। आप देख सकते हो कितने बेहतरीन तरीके से इनमें क्वेश्चन दिए गए हैं और साथ ही साथ इसमें एक्सप्लेनेशन भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से किया गया है। तो आप लोग इसको जो है कहीं भी मार्केट से आप परचेज कर सकते हो, ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, साथ ही आप कॉल कर कर भी आप इसको ऑर्डर कर सकते हो। तो अच्छी बुक है। साथ ही साथ अगर हम आपको बताएं तो चक्षु प्रकाशन की तीन और बुक्स आती हैं। सबसे पहले तो आती है Uttar Pradesh Gram Samaj Evam Vikas, उसके साथ ही प्रैक्टिस सेट आती है और संपूर्ण गाइड बुक भी आती है। तो तीनों बुक की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो जाकर आप तुरंत ले लीजिए।
जैसा कि आप सभी को पता है कि कल जो है शाम को ही यहाँ पर आपने देखा होगा कि पीएनपी सचिव जो है वो निलंबित कर दिए गए हैं और उसके बाद उसको उनको जो है हिरासत में ले लिया गया है। साथ ही साथ और भी बहुत से लोगों पर जो है कार्रवाई हुई है और अभी बहुत से बड़े-बड़े नाम ऐसे हैं जिनको सामने आना अभी भी बाकी है, अभी जो है उस पर कार्रवाई चल रही है। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं, पहले न्यूज़ देखते हैं, फिर हम लोग परीक्षा तिथि पर बात करते हैं। यहाँ पर लिखा है टीटी पेपर लीक मामले में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय उपाध्याय को निलंबित कर दिया गया है। उन्हें एसटीएफ ने हिरासत में ले लिया है। देर रात तक एसटीएफ मुख्यालय में उनसे पूछताछ जारी रही। मंगलवार को ही बस्ती जिले से एक सहायक अध्यापक समेत पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया। इस मामले में एसटीएफ अब तक सैंतीस लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। बेसिक शिक्षा विभाग की सचिव अनामिका सिंह की तरफ से सोमवार को ही देर शाम सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के निलंबन आदेश जारी कर दिया गया था। परीक्षा में गोपनीयता बरतने में लापरवाही के लिए प्रथम दृष्टया दोषी पाए जाने पर यह कार्रवाई की गई है। आप यहां पर देख सकते हो और ये एक बहुत ही अच्छा काम हुआ है। और इस बार बिल्कुल ये लग रहा है कि अब की बार जो भी जितने भी भर्तियों में जितने भी सेंधमारी करने वाले थे ना, सभी लोग जो है इसमें नपने वाले हैं, तो बिल्कुल तय हो चुका है। वहीं पर हम बात करते हैं परीक्षा को लेकर के, तो यहाँ पर जो है दैनिक जागरण न्यूज़पेपर में यहाँ पर तो ये इनकी अपडेट लिखी है कि जो लीक हुए हैं और यहाँ पर जो है एक माह में दोबारा परीक्षा होने पर भी संशय है। जो यहाँ पर सतीश द्विवेदी जी ने कहा था कि एक महीने के अंदर जो है हम परीक्षा करवाएंगे और उसके लिए जो है छब्बीस दिसंबर की डेट जो है प्रस्तावित की गई, इस पर जो है अभी भी संशय बना हुआ है। क्या लिखा है देखते हैं। बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने यूपीटीटी की निरस्त परीक्षा एक माह के अंदर कराने का दावा किया था। उसे देखते हुए छब्बीस दिसंबर की तारीख पर मंथन शुरू हुआ। परीक्षा संस्था ने पहले इसी तारीख को इम्तिहान कराने का प्रस्ताव भेजा था, अफसर यह जांचने में जुटे थे कि इस तारीख को कोई और परीक्षा तो नहीं है, लेकिन सीटीईटी, जैसा कि मैंने कल भी आपको वीडियो में बताया था कि सीटीईटी की वजह से जो है ये परीक्षा जो है डिले हो सकती है। और अगर मैं फिर बता रहा हूं, अगर सीटेट परीक्षा करवाने के बाद में अगर यूपी टेट की परीक्षा करवाएंगे तो आप सभी को पता है कि 13 जनवरी को जो है पेपर खत्म होगा सीटेट का, तो फिर इसका जो फॉर्म, जो यूपी टेट परीक्षा है वो 13 जनवरी के बाद ही हो पाएगा। तो ऐसे में सरकार को चाहिए कि सीटेट यानी सीबीएसई से एक दिन की मोहलत ले लें, कोई भी एक दिन की, और उसमें पेपर करवा दें। नहीं तो 13 जनवरी के बाद अगर पेपर हुआ तो सब कुछ सत्यानाश हो जाना है, ये आप समझ लीजिए इस बात को, क्योंकि तब तक बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा और हो सकता है मे बी आचार संहिता भी तब तक लागू हो जाए, क्योंकि अभी डेढ़ महीने का समय है, ठीक है, तेरह जनवरी में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो अभी 26 दिसंबर पर जो है बहुत बड़ा डाउट है, और डाउट यही है कि अगर सीटीईटी का पेपर यानी जो सीटेट का पेपर अगर उसको नहीं पोस्टपोन करेंगे तो ये पेपर नहीं हो पाएगा, क्योंकि एक दिन में दो शिक्षक भर्ती पेपर नहीं होगा। यूपीएसआई और यूपीटेट दोनों अलग अलग चीजें थे, ठीक है, क्योंकि यूपीएसआई यूपीटेट एक दिन चल गया था, लेकिन सीटेट और यूपीटेट एक दिन नहीं चल पाएगा, क्योंकि दोनों जगह शिक्षक भर्ती है, दोनों जगह बच्चे फॉर्म भरे हैं और दोनों जगह बहुत से बच्चे पेपर देंगे इसके, ठीक है। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं, यहां पर लिख कर आया है कि योगी आदित्यनाथ ने छात्रों को संशोधित करते हुए कहा कि पेपर जल्दी एक महीने के अंदर करवाया जाएगा, दस दिन के भीतर इसकी एग्जाम डेट जो है आने की संभावना है। आप यहां पर देख सकते हो, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये जो प्रिंट मीडिया है वो बोल रही है, ठीक है, मैं नहीं बोल रहा हूं कि दस दिन में आएगा कि पांच दिन में आएगा, लेकिन जो है काम इस पर चल रहा है। छब्बीस की डेट जो है निर्धारित कर दी गई है। अब इस पर मंथन हो रहा है, सभी जगहों से राय लिया जा रहा है, शिक्षा विभाग से और भी जितने भी आयोग हैं, भर्ती आयोग, उनसे बात की जा रही, कोई और परीक्षाएं तो नहीं है। हालांकि एक परीक्षा जो छब्बीस को, जो हम सभी को पता है, वो सीटेट की परीक्षा है जो इसके आड़े आ सकती है, ठीक है। बाकी आठ से दस दिन में एक नई डेट हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। अभी तो फिलहाल कार्यवाही चल रही है, अभी तो किससे डेट निकलवाएं अभी तो पता नहीं कौन कौन से और नपने वाले हैं, ठीक है, ये चीज आप लोग देख सकते हो। वहीं पर हम बात करते हैं aided junior bharti को लेकर के। aided junior bharti आप सभी को पता है कि अभी इसमें जो है ज्वाइनिंग वगैरह जो है बची हुई है, अभी रिजल्ट आया है, लिस्ट बननी है, अभी बहुत कुछ काम इसमें बाकी है, लेकिन बनाएगा कौन? अभी तो पूरे जो शासन प्रशासन है उसमें अफरा तफरी पड़ रहे हैं, जो है बनी हुई है। अभी तो ये भी नहीं पता कि कौन सा अधिकारी कब निलंबित हो जाए, क्योंकि यूपी टेट मामले में ना अच्छे अच्छे, अब जैसे पीएनपी सचिव, जैसे भाई एडेड का भी जो पेपर है वो भी कराने का जो जिम्मा है पीएनपी ने ही तो लिया था, तो अगर पीएनपी के सचिव निलंबित हो गए तो जाहिर सी बात है नया सचिव आएगा, अभी और भी जो उनके अंडर में काम करते हैं अभी वो भी निलंबित होंगे। तो अभी ये नहीं पता है कि कितने लोगों पर गाज गिरने वाली है। ऐसे में जो एडेड शिक्षक भर्ती जो चल रही थी उस पर भी अभी संदेह जो है संशय बन चुका है और इसमें भी अब जो है डिले होने की पूरी पूरी संभावना जो है बनाई जा रही है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो बच्चे बच्चे घूम रहे हैं। वहीं पर हम बात करते हैं आर ओ ए आर ओ भर्ती को लेकर के। आर ओ ए आर ओ की भर्ती में परीक्षा केंद्र में जो है संशोधन किया गया है, कुछ परीक्षा केंद्रों को चेंज किया गया है। आप लोग देख लीजिए कौन कौन से परीक्षा केंद्र चेंज किए गए हैं। अगर आपका भी वही था तो आप उसको देख लीजिए एक बार। यूपी लोक सेवा आयोग ने 5 दिसंबर को होने वाली समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2021 के लिए गोरखपुर जनपद के दो और मिर्जापुर जनपद के एक केंद्र में संशोधन किया है। गोरखपुर जिले में Vishwa Bharati inter college block A FCI road, Urvarak Nagar, Bagdawa में जिन अभ्यर्थियों का केंद्र था उनकी परीक्षा भी Islamia college of commerce Jubilee talkies के पीछे बक्सीपुर और Vishwa Bharati inter college block block B FCI road Urvarak Nagar Bargadwan में जिनकी परीक्षा थी, अब उनकी परीक्षा Islamia girls inter college Zahidabad Gorakhnath में होगी। आप यहां पर देख सकते हो। वहीं मिर्जापुर जिले में केबीपीजी कॉलेज मुजफ्फरगंज में जिन अभ्यर्थियों का केंद्र था उनकी परीक्षा अब Pandit Mahadev Prasad Dubey inter college Kotwa Chunar road Mohanpur Mirzapur में होगी। तो अगर आपका यहाँ पर सेंटर है तो आप लोग इसको देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये संशोधन किया गया, आपके एडमिट कार्ड में कुछ और हो सकता है, हो सकता है सेंटर आपका बदल गया हो, तो आप लोग उसको फिर से देख लीजिएगा। चलिए वहीं पर हम बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। तो रोजगार के लिए गरजे अभ्यर्थी, जितना जो है रोजगार पढ़ाई में मेहनत कर रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा अब बच्चों को जो है रोजगार के लिए आंदोलन, धरना, प्रदर्शन, ये सारी चीज़ें करनी पड़ रही हैं, ठीक है। अब बच्चों का किताबों में मन नहीं लग रहा है, ये बिल्कुल सही बात है भाई। पढ़े भी तो किसके लिए पढ़े भाई, भर्ती तो आ नहीं रही है, और अगर भर्ती आ रही है तो वहाँ पर इतने बेहतरीन लेवल के जो है धांधली हो रही है, तो पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं बनता। इसलिए छात्रों ने जो है यहाँ पर अपने रोजगार की मांग की है। क्या क्या इनकी मांगे रही हैं वो हम हम लोग देख लेते हैं। लिखा है, रोजगार की मांग को लेकर बेरोजगार युवाओं का आंदोलन थम नहीं रहा है। मंगलवार को युवा मंच के बैनर तले युवाओं ने बालसन चौराहे पर प्रदर्शन कर सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। प्रदर्शन के बाद प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन प्रशासन के अफसरों को सौंपा। युवा मंच के बैनर तले जुटे युवाओं ने चेतावनी दी कि अगर तत्काल सत्तानवे हजार प्राथमिक शिक्षक भर्ती, सत्ताईस हजार टीजीटी पीजीटी, बारह हजार एलटी, बावन हजार पुलिस लेखपाल भर्ती समूह गा समेत कई विभागों में पांच लाख से ज्यादा पद रिक्त हैं। इन पदों को विज्ञापित नहीं किया गया तो इसका गंभीर परिणाम होगा। इसका खामियाजा भाजपा व योगी सरकार को भुगतना होगा। संयोजक राजेश सचान, अध्यक्ष अनिल सिंह ने प्रधानमंत्री से अनुरोध किया है कि देश में रोजगार संकट की भयावह स्थिति के मद्देनजर इनके समाधान के लिए संसद सत्र में चर्चा हो। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से आग्रह किया है कि जिले में आगमन पर रोजगार आंदोलन चला रहे युवाओं से वार्ता कर रिक्त पदों पर विज्ञापन निकालने को लेकर उचित कदम उठाएं। प्रदर्शन में अगर मैं आप सभी लोगों को बता दूं तो योगी जी जो है हर बार जब कोई शिक्षक भर्ती हो गई या टीजीटी भर्ती हो गई या पुलिस भर्ती हो गई तो इनका बयान तुरंत आ जाता है, ठीक है। या इनके कोई भी जो नेता हैं, प्रवक्ता हैं, वो लोग अपना बयान देने में पीछे नहीं हटते, तुरंत बता देते हैं कि एक महीने के अंदर भर्ती आ जाएगी, काम चल रहा है, ये चीजें मतलब बताने में इन लोगों को कुछ नहीं जाता है, लेकिन वो भर्ती आ नहीं रही है। अगर मैं अगर आपको बताऊं तो पिछले दो साल से जो है न्यूज़पेपर के माध्यम से सत्तानवे हजार शिक्षक भर्ती, बहत्तर हजार शिक्षक भर्ती, इक्यावन हजार शिक्षक भर्ती, पचास हजार शिक्षक भर्ती, इस हिसाब से बहुत सारी जो है अपडेट आ चुकी हैं, लेकिन अभी भी इस पर कोई काम नहीं हुआ। त्रिस्तरीय कमेटी बनी और वो कमेटी ऐसी जगह पर चली गई जहां से वो वापस ही नहीं आ रही, पता नहीं कहां चली गई। तो बच्चे जो है उनको ले, आ, उनके बारे में भी सोचने पर पड़े हैं। साथ ही साथ एक चीज़ ये था कि 28 नवंबर को अगर हमारा यूपीटीटी हो जाता है तो हम 28 नवंबर के बाद में फिर हम लोग 30 नवंबर को धरना करने वाले थे कि 30 नवंबर को धरना करेंगे, हो सकता है कुछ रिस्पॉन्स आ जाए। लेकिन अब जो है अब कुछ नहीं भाई, अब टीटी नहीं हो रहा है तो धरना कैसे होगा। और सरकार तो अब यही कहेगी ना कि भैया यूपी टेट नहीं हुआ तो हम कैसे करवाएं। और यूपी टेट में भी डाउट ये है कि 26 दिसंबर को पेपर होगा भी कि नहीं होगा, क्योंकि उस दिन सीटेट का परीक्षा चल रहा है। तो कहीं ना कहीं अब जो है समस्याएं बहुत ज्यादा हो चुकी हैं आगे के लिए, ठीक है। वहीं पर हम बात कर लेते हैं अब यूपी लेखपाल भर्ती को लेकर के। आप सभी लोगों का बहुत प्रश्न है यूपी लेखपाल को लेकर के कि यूपी लेखपाल की भर्ती का आखिर क्या चल रहा है। मैं आप सभी लोगों को बता दूं, अगर आपने पहले की मेरी वीडियो देखा होगा तो मैंने ये बहुत बार कहा कि यूपी ट्रिपल एस सी में जो है आ, क्या बताएं, कर्मचारियों की बहुत ज़्यादा कमी है। और दूसरी बात कर्मचारियों की भी नहीं होती है, दूसरी चीज़ ये होती है, आप सभी को पता होगा जब यूपी ट्रिपल एस सी पेट को लॉन्च किया गया था तब ये बताया गया था कि समूह गा की जो भर्तियां हैं उन समूह गा की भर्तियों में पचास हजार से ज़्यादा पद रिक्त हैं, ठीक है, पचास हजार से ज्यादा पद रिक्त हैं और इन पचास हजार पदों पर भर्ती करने के लिए हमको पेट पास करना अनिवार्य होगा। छात्रों ने इस पचास हजार भर्ती को देखते हुए पेट में फॉर्म डाला और रिकॉर्ड फॉर्म पड़े, तकरीबन 22 लाख और 23 लाख फॉर्म पड़े इसमें। उनका पेपर हुआ, उनका रिजल्ट हुआ। प्रवीण कुमार जो कि यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन थे, उन्होंने बयान भी दिया कि सितंबर में हम लोग पेट का रिजल्ट लाएंगे और अक्टूबर में हम लोग इनकी भर्ती प्रक्रिया जो लेखपाल की है उसको हम पूरी कर देंगे। लेकिन सितंबर को क्या कहें, अक्टूबर को क्या कहें, नवंबर को क्या कहें, दिसंबर लग चुका है और अभी तक यूपी लेखपाल भर्ती को लेकर के कोई भी ऑफिशियल अपडेट जो है वो नहीं आई है, ठीक है। ये आप लोगों को भी पता होगा। अब सभी छात्रों का सिर्फ एक ही चिंता है कि भैया आप बताओ, पहले तो बताया आपने पचास हजार भर्ती, फिर आपने लेकर आए भैया अड़तीस हजार भर्ती, उसके बाद फिर आप लेकर आए भैया तैंतीस हजार भर्ती, और उसके बाद में अब भर्ती की संख्या घटकर हो गई है बाईस हजार भर्ती, ठीक है, समूह गा में, ठीक है, ये समूह गा की मैं बात कर रहा हूं। वहीं पर अगर हम बात करते हैं सात हजार आठ सौ बयासी पदों पर लेखपाल की भर्ती होने वाली है, लेकिन अभी भी इसके लिए जो है ब्यौरा मांगा गया है हर एक मंडल से कि आपके मंडल में कितनी सीटें खाली हैं। लेकिन जो ब्यौरा लेने गया था बिल्कुल वही शिक्षक भर्ती कमेटी वाला हाल हुआ है, ये ब्यौरा लेकर भी वापस नहीं आए हैं, तकरीबन इनको एक महीना हो गया है ब्यौरा इकट्ठा करते हुए। तो कहीं ना कहीं आपको मैं बता दूं कि यूपी लेखपाल की अगर भर्ती आ भी जाएगी, अगर मैं बताऊं जो मेरा जो अनुभव कहता है तो ये समझ के चलिए कि भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट तो किसी भी कीमत पे नहीं हो पाएगी चुनाव से पहले, ठीक है, आप सभी लोगों को पता है चुनाव से पहले नहीं कंप्लीट हो पाएगी, यानी ये भर्ती जो है अब गई चुनाव जीतने या हारने के बाद में, ये बिल्कुल कंफर्म हो चुका है, इसमें एक परसेंट भी डाउट मुझे नहीं लग रहा है। वैसे मैं तो चाहूंगा माता रानी जल्दी लेखपाल की भर्ती ले आए और आप सभी लोग सेलेक्ट हो जाएं, बट जो मेरा अनुभव कहता है उत्तर प्रदेश में जिस हिसाब से भर्ती प्रक्रियाएं चलती हैं, मैं आपको इतना जरूर कहूंगा कि इस बार जो है दो हजार 21 में तो भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं होगी। आप सभी को पता है दिसंबर तो चल रहा है और इतनी तेज तो यूपी ट्रिपल सी बनेगी नहीं कि तुरंत विज्ञापन जारी करेगा, तुरंत वो होगा और एक महीने के अंदर आपको ज्वाइनिंग दे देगी, ठीक है। अगर चाहें तो हो सकता है बट होगा नहीं ये चीज, ठीक है। उसके बाद में आचार संहिता लगेगी, चुनाव होगा, चुनाव का रिजल्ट आएगा, उसके बाद में भर्ती प्रक्रियाएं कंप्लीट होंगी। ये चीज जो है हम लोगों को देखने को मिल रही है। तो इतनी सारी आज की मॉर्निंग में अपडेट थी। अगर आपको अपडेट अच्छी लगी तो करना क्या, लाइक करना है और कमेंट में नीचे करना है, रिव्यू देना है किस भर्ती के मामले में आपका क्या कहना है। तो मिलते हैं अगली अपडेट में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।